तो आज की इस video में हम बात करने वाले हैं इंडियन रेलवे के थ्रू बनारस लोकोमोटिव वर्क में अप्रेंटिस की जो वैकेंसी आई है उनके बारे में। यानी कि आपको इस video में पूरे इसकी नोटिफिकेशन की जानकारी देने वाला हूँ, क्या क्या इसकी नोटिफिकेशन डिटेल में दे रखा है। इसमें जो वैकेंसी है उसमें ITI की भी कुछ वैकेंसी है और नॉन ITI की भी कुछ वैकेंसी है। यानी कि अगर आप टेंथ कंप्लीट कर रखे हैं सिर्फ, यानी कि अगर आपने सिर्फ टेंथ कंप्लीट कर रखी है तो आप इसके फॉर्म को फिल कर सकते हैं, और अगर आपके पास ITI है तो ITI के लिए भी कुछ पोस्टें में वैकेंसी है। तो फटाफट चलते हैं कंप्यूटर की स्क्रीन पर और बात करते हैं इसके ऑफिशियल नोटिफिकेशन के बारे में। पूरी जानकारी मैं इस video में डिटेल में देने वाला हूँ, क्या क्या इसके नोटिफिकेशन में दे रखा है। तो जैसे कि आपको स्क्रीन पर नजर आ रहा है, मैंने यहाँ पर Indian railway Banaras locomotive work का ऑफिशियल नोटिफिकेशन ओपन कर लिया है। फर्स्ट पॉइंट में कुछ ITI और नॉन ITI के बैचेस से रिलेटेड जानकारी दे रखी है। यहाँ पर ITI और नॉन ITI यानी कि सबसे पहले जो दे रखी है वो डिटेल्स ऑफ ITI सीट्स, यानी कि ITI में किस सीट पर कितनी वैकेंसी है उसकी जानकारी दे रखी है। जैसे कि यहाँ पर फिटर में सोलह वैकेंसी है एससी कैटेगरी में, एसटी में आठ हैं, ओबीसी में उनतीस हैं, ईडब्ल्यूएस में ग्यारह हैं और जनरल में तैंतालीस हैं। टोटल यहाँ पर एक सौ सात वैकेंसी हो गई फिटर पोस्ट के लिए। ऐसे ही यहाँ पर कारपेंटर की पोस्ट पर वैकेंसी है, पेंटर की पोस्ट पर वैकेंसी है, मैकेनिस्ट की पोस्ट पर वैकेंसी है, वेल्डर की पोस्ट पर वैकेंसी है और इलेक्ट्रीशियन की पोस्ट पर वैकेंसी है। तो टोटल यहाँ पर तीन सौ वैकेंसी है। ऐसे ही यहाँ पर आप देख सकते हैं नॉन ITI की सीट्स हैं, जिसमें फिटर की है, कारपेंटर की है, पेंटर की है, मशीनिस्ट की है, वेल्डर की है, इलेक्ट्रीशियन की है। टोटल इसमें चौहत्तर वैकेंसी है। सभी की कैटेगरी वाइज यहाँ पर वैकेंसी दे रखी है, आप अपने हिसाब से देख सकते हैं। इसमें एक्स सर्विसमैन के लिए भी कुछ वैकेंसी है और साथ में अगर आप हैंडीकैप्ड वगैरह हैं तो उनके लिए भी कुछ वैकेंसी है, जो कि इसी में से डिवाइड कर दी गई है। तीन परसेंट जो इसमें कोटा है, यानी कि थ्री परसेंट जो कोटा है इसमें वो एक्स सर्विसमैन के लिए रिजर्व रखा गया है और पीडब्ल्यूडी यानी कि विकलांग कोटा भी तीन परसेंट रखा गया है। इसमें ITI में टोटल नौ सीटें हो गई और नॉन ITI में दो सीटें हो गई। ऐसे ही इसमें यानी कि एक्स सर्विसमैन में ITI से टोटल नौ सीटें हो गई और नॉन ITI से दो सीटें हो गई हैं। अब इसमें किस किस को रिजर्वेशन की कैटेगरी में रखा जाएगा वो भी यहाँ पर दे रखा है। ये आप लोगों के लिए काफी काम की पॉइंट होने वाला है इसमें, तो बता देता हूँ आपको। एक्स सर्विसमैन है तो, तो आपको सिर्फ एक्स सर्विसमैन की कैटेगरी में रखा ही जाएगा, या फिर अगर आप children of disease disabled ex serviceman है उनको भी इस कैटेगरी में रखा जाएगा, चिल्ड्रन ऑफ एक्स सर्विसमैन को भी इस कैटेगरी में रखा जाएगा, चिल्ड्रन ऑफ सर्विंग जवान्स को भी इस कैटेगरी में रखा जाएगा, चिल्ड्रन ऑफ सर्विंग ऑफिसर को भी इस कैटेगरी में रखा जाएगा। यानी कि अगर आप बच्चे हैं किसी सैनिक के जो कि एक्स सर्विसमैन था या फिर सर्विंग जवान है या फिर ऑफिसर है, तो उनको भी इस कैटेगरी में रखा जाएगा। अब देख लेते हैं यहाँ पर एजुकेशन से रिलेटेड क्या जानकारी दे रखी है, यानी कि आपके पास क्या एजुकेशन क्वालिफिकेशन होनी चाहिए अगर आप इसकी पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर नॉन ITI से रिलेटेड जानकारी दे रखी है, जैसे कि यहाँ पर दे रखा है the candidate must have pass tenth examination और इट्स इक्विवेलेंट, यानी कि कैंडिडेट को या फिर उस बच्चे के पास कम से कम टेंथ कंप्लीट तो होनी चाहिए अगर वो नॉन ITI की पोस्ट के लिए फॉर्म फिल करना चाहता है, जिसमें कम से कम उसके पास 50% मार्क्स आने चाहिए, यानी कि 50% उसके पास होनी चाहिए टेंथ क्लास में। और उसकी जो मार्कशीट होनी चाहिए टेंथ क्लास की वो छब्बीस तीन दो हज़ार बाईस यानी कि छब्बीस मार्च दो हज़ार बाईस से पहले पहले की होनी चाहिए। अब देख लेते हैं ITI पोस्ट के लिए अगर आप फॉर्म फिल करना चाहते हैं तो आपके पास कम से कम टेंथ क्लास कंप्लीट होनी चाहिए और जिसमें फिफ्टी परसेंट मार्क्स होने चाहिए। साथ में आपके पास ITI का उसी रिलेटेड ट्रेड का सर्टिफिकेट भी होना चाहिए जिस ट्रेड में आप फॉर्म को फिल करना चाहते हैं।
और आपकी जो मतलब पासिंग सर्टिफिकेट हो या फिर मार्कशीट हो जो आपकी, वो छब्बीस तीन दो हज़ार बाईस की पहले पहले की होनी चाहिए। अब एक पॉइंट यहाँ पर दे रखा है, no weightage will be given to higher academic qualification, यानी कि कोई कैंडिडेट मान लीजिए ग्रेजुएशन कंप्लीट कर चुका है और उसके पास ITI भी है और टेंथ क्लास भी है, तो अगर उसने ग्रेजुएशन कंप्लीट कर रखी है तो यहाँ पर उसके लिए कोई अलग से वेटेज नहीं दिया गया है कि भैया आपने ग्रेजुएशन कंप्लीट कर रखी है तो आप मतलब उससे ज़्यादा समझदार हैं, समझदार की बात नहीं है यहाँ पर, मतलब उससे ज़्यादा क्वालिफाइड हैं तो आपको पहले लिया जाएगा, ऐसा यहाँ पर बिल्कुल नहीं है। अगर आपने मतलब टेंथ कंप्लीट कर रखी है, ये टेंथ लेवल की वैकेंसी है, तो किसी कैंडिडेट ने टेंथ कंप्लीट कर रखी है और किसी ने ग्रेजुएशन कंप्लीट कर रखी है, तो अगर आप सेम पोस्ट के लिए फॉर्म भरते हैं तो यहाँ पर दोनों ही कैंडिडेट बराबर पे रखे जाएंगे। यानी कि किसी दूसरे कैंडिडेट ने अगर ग्रेजुएशन कंप्लीट कर रखी है तो उसको अलग से इसमें वेटेज नहीं दिया जाएगा कि आपने ग्रेजुएशन कंप्लीट कर रखी है तो हम आपको दो तीन नंबर एक्स्ट्रा दे रहे हैं, तो ऐसा यहाँ पर बिल्कुल नहीं होने वाला है। एज लिमिट की अगर हम बात करें तो आपकी उम्र यहाँ पर जो कैलकुलेट की जाएगी वो छब्बीस चार दो हज़ार बाईस यानी कि छब्बीस अप्रैल दो हज़ार बाईस से कैलकुलेट की जाएगी। और नॉन ITI कैंडिडेट जो है वो पंद्रह साल मिनिमम उनकी एज रखी गई है यहाँ पर और बाईस साल मैक्सिमम रखी गई है। और ITI कैंडिडेट के लिए यहाँ पर पंद्रह साल मिनिमम है और चौबीस साल मैक्सिमम है। लेकिन ITI पोस्ट में भी वेल्डर और कारपेंटर ट्रेड के लिए पंद्रह से बाईस साल एज लिमिट यहाँ पर दी गई है। एज रिलैक्सेशन यहाँ पर अगर आप एससी एसटी कैंडिडेट हैं तो पाँच साल का दिया जाएगा, ओबीसी कैंडिडेट हैं तो तीन साल का दिया जाएगा, विकलांग कैंडिडेट हैं तो जनरल कैटेगरी में दस साल का दिया जाएगा, एससी एसटी कैटेगरी में पंद्रह साल का दिया जाएगा और ओबीसी कैटेगरी में तेरह साल का दिया जाएगा। इसी तरीके से अगर आप एक्स सर्विसमैन हैं तो मतलब उनको अलग से दिया जाता है तीन चार साल, मतलब तीन साल यहाँ पर दिए रखा है, आप इसके नोटिफिकेशन में देख सकते हैं। यहाँ पर कुछ लोकोमोटर डिसेबिलिटी यानी कि ओएच कैटेगरी के जो डिसेबल्ड होते हैं उनके लिए कुछ इंस्ट्रक्शन यहाँ पर दे रखा है, आप इसको पढ़ सकते हैं। अब कई लोगों के मन में ये भी चल रहा होगा कि भैया इसमें एग्जाम वगैरह का सिस्टम दे रखा है, क्या होने वाला है, मतलब अगर हम इसके फॉर्म को फिल कर देते हैं तो सिलेक्शन क्राइटेरिया क्या रहने वाला है, तो उसके बारे में भी यहाँ पर कुछ जानकारी दे रखी है। जैसे कि यहाँ पर दे रखा है जो इसमें बनेगी वो Marit list बनेगी, मतलब जिसके थ्रू आपका सिलेक्शन होगा वो यहाँ पर Marit list बनाई जाएगी, जो कि टेंथ की परसेंटेज के हिसाब से बनेगी और कम से कम टेंथ में पचास परसेंट तो यहाँ पर होना ही चाहिए आपके नंबर, और उसके बाद परसेंटेज कितनी क्या रहती है आपकी उस हिसाब से यहाँ पर मेरिट बनाई जाएगी। ये सिर्फ यहाँ पर नॉन ITI के सिलेक्शन की प्रोसेस की बात हो रही है। और ITI सिलेक्शन की प्रोसेस की अगर हम बात करें तो उनके लिए ITI की मार्कशीट वो लोग चेक करेंगे, यानी कि उसमें जो जिसने सबसे ज्यादा स्कोर किया जाएगा उस हिसाब से मेरिट बनाई जाएगी। अब मान लीजिए यहाँ पर तीन कैंडिडेट ने फॉर्म फिल किया है और उन तीनों के परसेंटेज बराबर हैं, सभी के मान लीजिए पचहत्तर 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 परसेंट बनी हुई है, सेवेंटी फाइव परसेंट के आसपास, मतलब इंग्लिश में भी बता दिया मैंने, हिंदी में भी बता दिया, तो सभी के पचहत्तर परसेंट बनी हुई है। तो उस केस में क्या होगा, तो उस केस में ये चेक करेंगे एज किसकी ज़्यादा है, यानी कि मान लीजिए एक की बीस साल उम्र है और दूसरे की भी बीस साल उम्र है और तीसरे की साढ़े बाईस है, मतलब साढ़े बाईस तो ज़्यादा हो गई, सॉरी, बीस साल पाँच महीने या छः महीने के आसपास है। तो उस केस में क्या तीसरे वाले कैंडिडेट को लिया जाएगा जिस जो कि उम्र में बड़ा है, लेकिन हाईएस्ट जो यहाँ पर मैक्सिमम एज लिमिट दे रखी है उससे ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, उससे कम ही रहनी चाहिए, तो आपको यहाँ पर सिलेक्शन मिल सकता है। अब मान लीजिए तीनों की उम्र भी बराबर है तो उस केस में क्या होगा यहाँ पर, तो उस केस में वो देखेंगे कि सबसे पहले टेंथ किसने कंप्लीट की है और उसकी एज ज़्यादा है, तो उस हिसाब से उसको सिलेक्शन किया जाएगा यहाँ पर। अब यहाँ पर अगर हम फीस की बात करें तो फीस यहाँ पर सौ रुपये चार्ज कटवाना पड़ेगा आपको, जो कि आप लास्ट डेट यहाँ पर दे रखी है छब्बीस चार दो हज़ार बाईस से पहले पहले आपको यहाँ पर सौ रुपये चार्ज कटवाने पड़ेंगे अगर आप इसके फॉर्म को फिल कर रहे हैं तो। सिर्फ यहाँ पर जनरल कैटेगरी का चार्ज कट रहा है, जनरल ईडब्ल्यूएस कैटेगरी का, और मतलब जो S C S T category है या फिर फिजिकली हैंडीकैप्ड है या फिर वुमेन कैटेगरी है, यानी कि जो लड़कियां इसके फॉर्म को फिल करना चाहती हैं उनका कोई भी चार्ज यहाँ पर नहीं कट रहा है। ओबीसी कैटेगरी का भी हो यहाँ पर सौ रुपये चार्ज कटेगा और ईडब्ल्यूएस कैटेगरी का भी यहाँ पर सौ रुपये चार्ज कटेगा। अब यहाँ पर इसके नीचे इंस्ट्रक्शंस वगैरह दे रखे हैं, मतलब कैसे क्या आपको कागज स्कैन करने हैं, क्या क्या आपको डॉक्यूमेंट की यहाँ पर जरूरत पड़ने वाली है स्कैन करने के लिए और इसके फॉर्म में सबमिट करने के लिए। तो सबसे पहले तो मैं आपको बता देता हूँ, आपको टेंथ की मार्कशीट चाहिए अगर आप नॉन ITI पोस्ट के लिए फॉर्म फिल कर रहे हैं। अगर आप ITI की पोस्ट के लिए फॉर्म फिल कर रहे हैं तो आपको पास ITI की और टेंथ की दोनों की मार्कशीट होनी चाहिए। साथ में आपका आधार कार्ड होना चाहिए जो कि आईडी प्रूफ में हो सकता है यहाँ पर मांगे। अभी मैंने इसके फॉर्म को फिल नहीं किया है, जब मैं फॉर्म को फिल करूंगा तो उसकी वीडियो में इसी वीडियो के आखिरी में लगा दूंगा, साथ में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, या फिर आपको मेरे चैनल पर विजिट करके उसकी वीडियो मिल जाएगी जिसमें मैं ए टू जेड पूरी जानकारी बताऊंगा कैसे आपको इसके फॉर्म को फिल करना है। वैसे अभी तो आपको मैं डॉक्यूमेंट से रिलेटेड जानकारी दे देता हूँ। तो आईडी प्रूफ आपको चाहिए होगा, आईडी प्रूफ में आप अपना आधार कार्ड लगा सकते हैं, साथ में फोटो चाहिए होगी, फोटो से रिलेटेड भी यहाँ पर जानकारी दे रखी है। और साथ में आपको अगर आपने अपना जाति प्रमाण पत्र लगाया है तो उसको भी स्कैन करके रखना पड़ेगा। अगर आप एक्स सर्विसमैन है तो आपके पास आपका सर्टिफिकेट होना चाहिए, एक्स सर्विसमैन का अगर डिसेबिलिटी लगाते हैं तो डिसेबिलिटी का सर्टिफिकेट होना चाहिए। जो फोटो आप इस फॉर्म में स्कैन करके लगाएंगे उस पर नाम और डेट ऑफ फोटो डली होनी चाहिए, यानी कि फोटो कितनी तारीख को खींची है और साथ में वो फोटो व्हाइट बैकग्राउंड की होनी चाहिए, तो ये वो फोटो यहाँ पर मान्य की जाएगी। अगर आप उसमें कैप वगैरह लगाए हो या सनग्लासेस वगैरह पहने हो तो वो फोटो यहाँ पर मान्य नहीं की जाएगी। तो सोच समझ के फोटो खिंचाएगा, मतलब पासपोर्ट साइज फोटो का मतलब होता है पासपोर्ट साइज फोटो, जिसमें आपका चेहरा बिल्कुल सामने होना चाहिए, दोनों कान साफ दिखने चाहिए, चेहरे पर मतलब कोई भी ब्लर वगैरह इफेक्ट नहीं होना चाहिए, रेड आई इफेक्ट नहीं होना चाहिए, कैप वगैरह आपको नहीं लगानी है, सनग्लासेस नहीं पहनने हैं। अगर हाँ आप ग्लासेस पहनते हैं तो ग्लासेस के अंदर जो कैमरे का फोकस होता है वो नहीं आना चाहिए, मतलब फोटो बिल्कुल साफ सुथरी होनी चाहिए, समझ में आनी चाहिए बिल्कुल फोटो। और फोटो को आपको आठ कॉपी की जरूरत पड़ेगी, जो पूरी प्रोसेस यहाँ पर होने वाली ट्रेनिंग वगैरह की भी वहाँ पर भी टोटल यहाँ पर बता दिया कि आपको टोटल यहाँ पर आठ फोटो की जरूरत पड़ेगी और फोटो सेम टू सेम होनी चाहिए। और आखिरी में तो यहाँ पर सिर्फ यही जानकारी दे रखी है, अगर बाई चांस इसके फॉर्म में कोई भी नोटिफिकेशन में चेंजेस वगैरह होते हैं तो आपको इंस्ट्रक्शन दे दिए जाएंगे उससे रिलेटेड। और अगर बाई चांस आपके फॉर्म में कोई भी मतलब मिस्टेक वगैरह पाई जाती है तो उस केस में भी आपका फॉर्म रिजेक्ट किया जा सकता है।
तो यही जानकारी थी इसके नोटिफिकेशन से रिलेटेड। हाँ, अगर आप इसके फॉर्म को फिल करना चाहते हैं तो आप ऊपर वाली वीडियो को देख सकते हैं, जहाँ पर मैंने स्टेप बाय स्टेप इसके फॉर्म को फिल करने की पूरी प्रोसेस बता रखी है। और अगर आप इसके फॉर्म को भरते टाइम डॉक्यूमेंट वगैरह अपलोड करने में आपको प्रॉब्लम आ रही है तो आप उसके लिए नीचे वाली वीडियो को देख सकते हैं, जहाँ पर मैंने बता रखा है कि आपको फोटो वगैरह कैसे स्कैन करनी है, डॉक्यूमेंट कैसे स्कैन करने हैं और कैसे इसके फॉर्म में अपलोड करने हैं।